आपने देखा होगा 50 की नोट पर हमपीष का इसमारक और 100 की नोट पर रानी की वाओ है 200 की नोट पर साची का इस्टूप और 500 की नोट पर लाल किले का चित्र आपने देखा होगा पर क्या आप यह जानते हैं कि यह सभी 20 फिविरासत इस्तल है युनेस्को आखिर युनेस्को है क्या तो युनेस्को का भुलफाम है United Nations Education Scientific and Cultural Organization इसका मुख्याल है फ्रांस के पेरिश में है इसका उदेश सिक्षा विज्ञान एवं संस्कृति के माध्यम से सांती एवं सुरक्षा को बढ़ावा दिना है अगर हमारे देश में विश्व विरासत इस्तल की बात करें तो इनकी संक्या वर्तमा समय में 40 है जिनके बारे में आज विश्टा थे जानते हैं पहला नंबर पर है अजन्ता की गुफाए, अजन्ता की गुफाए महराष्ट राज के और अंगाबाद जिले में इस्तित है, अजन्ता की गुफाए हिंदू और बौध द्रम से संबन्दी थे, इसको विश्व विरास्त इस्तल में 1983 में सम्मिलित किया गया है, वहीं दूसरे नंबर पर बात करें तो एलोरा की गुफा है, एलोरा की गुफा है महराष्ट राज के और अंगाबाद जिले में इस्तित है, जो हिंदू बौध और जैन्दर्म से संबन्दी थे, जो भारत के प्राकी निथियास के संस्कृतिक और कलात्नक को दफ़ाता है, इसे भी 1983 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया है, वहीं तीसरे नंबर पर बात करें तो आगरा का किला है, आगरा का किला उस्तर प्रदेश के आगरा सहर में जमना नदी के किनारे इस्तित है, इसे आगरा के लाल किले की नाम से भी जाना जाता है, इसे भी विश्व विरासत इस् वहीं चोथे नमबर पर बात करें तो ताजमाल है जी हाँ ताजमाल सेवन औस्चर अर्थाथ सेवन मंडर्स आप दो वल्ड में से एक है जहाँ जमना नदी के तड़ पर आगरा में इस्तित है इसे 1983 में विश्व विरास्त इस्तल में सामिल किया गया है वहीं पाच्वे नमबर की बात करें तो फतेपुर शिक्री है जिसे 1986 में विश्व विरास्त इस्तल में सामिल किया गया है अकबर की खौबों की नगरी की नाम से भी जाना जाता है गुजरात विजय के पस्चाथ जहां बुलन दरवाजा सहीद कई समारक बनाये गये थे वहीं चटवे नमबर की बात करें तो सूरी मंदिर कोनारक है जिसे 1984 में विश्व विरास्त इस्तल में सामिल किया गया था कौनारक में इस्ति सुरी मंदिर जोकी उडिशा की पूरी जीला में इस्तित है कौनारक सुरी मंदिर को बलेक फैकोडा की नाम से भी जाना जाता है इसका निर्मान पेरिश अतबदी में गंग बंस के साचक नसी देव प्रतम के द्वारा किया गया था वही अब हम 7 नमबर की बात करें तो महाबलीपुरम की मंदिर है तमिलाडू के महाबलीपुरम में इस्थित इस्मारकों के समों को विश्व विरासत इस्तल का दर्जा प्राप्त है जिसे 1984 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है वही गोवा के चर्च की बात करत चंदेल बंस के राजाओं के द्वारा निर्मित खजराओं के इस्मारक हिंदू और जन्दर्म से संबंदित है युनेश्कों नई से देखा जा सकता है वहीं अब हम ग्यारा नमबर की बात करते हैं जी हां ग्यारा नमबर पर मद्यपदेश की भीमबैटका की गुफाय है जिनकी खोच 1957 में की गई थी इन्हें तीस हजार बरस से भी ज्यादा पुराना माना जाता है इन्हें 2003 में विश्विवरास्त इस्तल के पर रूप में चैनित किया गया है वहीं हम राय स्थान के कुछ विश्विवरास्त इस्तलों की बात करते हैं जिन में से 12 नमबर पर केवलादे निश्नल पार्क है जिसे 1950 में 252 गोषित किया गया है वहीं अब हम तेरा नमबर की बात करें तो पहाड़ी की लिए जी हां रा इसमें दफ पिंक शीटिक अर्थाथ रायस्तान की गुलावी नगरी की नाम से जाने जाने वाला सर जैपूर है जिसे 1770 में समाई राजा जहैंशी के दोरा इस्थापित किया गया था वहीं अब हम 15 नंबर की बात करते हैं जहां जंतर मंतर जिसे 2010 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है जंतर मंतर का नेवान महराजा जहशी दिती ने करवाय था प्राचिन काल में मौसम संबंदी और खवगोली घटना का अध्यन किया जाता था वहीं अब हम 16 पे पस्चे मंगाल की एक मातर विश्व विरासत इस्तल की बात करते हैं जिन में सुंदरवल नेशनल पार्क है जिसे 1987 में विश्व विरासत इस्तल का दरज़ा प्राप्त किया गया है जहां विश्व का सबसे बड़ा मेगरो वन छेत रहता है तथा विश्व क सबसे बड़ा डेल्टा है यहां भारत का सबसे बड़ा बाग बंगाल टाइगर पाय जाता है अब हम नंबर 17 पर इस्तित हैं कंचन जंगा नेशनल पार्क जिशे 2016 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है यह अपनी विवयत्ताओं के कारण प्रसिद्ध है यहां पर विश्व की तीसरे सबसे उसी चोटी कंचन जंगा भी इस्तित है अब हम नंबर 18 पर गुजरात के प्रमुख विश्व विरासत इस्तल की बात करते हैं चंपानेर पावागर पुरादत पार्क जिशे 2004 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है यहां पर पाटन जिले में इस्तित रानी की वाओ अपने आकार और मुर्तिकारिता के लिए प्रसिद्ध है इसे आप 100 रुपे के नोट पर भी देख सकते हैं वहीं अब हम नंबर 20 पर धोलाविरा की बात करते हैं जिशे 2021 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है वर्तमा अब हम बिहार के कुछ महतवपूर्ण विश्व विरासत इस्तल की बात करते हैं वहीं हम नंबर 22 पर महाबोधी टेंपल गया की बात करते हैं जिशे 2022 में विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है बोध गया में महतमा बुद्ध को ग्यान की प्राप्ती हुई थी ज वहीं 23 नंबर पे नालंदा की बात करते हैं जिसे 2016 में विशु विरासत इस्तल में सामिल किया गया है इसकी इस्तापना समराट कुमार गुपत ने की थी जहां पर बहुत दिश्टूप तथा विहार इस्तित है वहीं अब हम तमिल नाडू के कुछ विशु विरासत इस्तलों की बात करते हैं नंबर 24 में महावलीपूरम के मंदीर है जहां चन्येश से 58 किलोमेटर के दूरी पर इस्तित है इसका निर्मान पल्लाववेंस की राजा ने करवाया था वहीं नंबर 25 की बात करें तो चोल मंदीर है जिसे 1987 में विशु विरासत इस्तल में सामिल किया गया ह इन मंदीरों को चोल सासकों के द्वारा बनवाया गया था वहीं अब हम नंबर 26 की बात करें तो हमपी से जिसे 1986 में विशु विरासत इस्तल में सामिल किया गया है उन्हि सहर के मंदीर द्रविट तैली के बनाए गया था या इस्तमारक का चित्र आप 15 की नोट पर भी बने इसमारक है अब नंबर 28 पर हम हिमाचल पदेश के प्रमुक विश्व विरासत इस्थल की बात करते हैं जिसमें ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है जिसे 2014 में विश्व विरासत इस्थल में सामिल किया गया है जहां हिमाचल पदेश के कुल्लों में श्तित है जहां उचा ठ्रहनी के बीच इस्तित है और हम दिल्ली में इस्तित विश्विविरास्त इस्तलों की बात करते हैं जिसमें नमबर 30 मर में दिल्ली में इस्तित है है कुटुब मिनार की उचाई 72 मिटर है कुटुब मिनार परिशन में इस्थित दो इस्तंब है जो 23 फिट लंबा है और उस पर जंग नहीं लगता है अब हम नंबर 32 पर लालकिला की बात करते हैं जिसे साथ में विश्व विराथत इस्तल में सामिल किया गया है यह राष्टी महत्तों का इस्मारक है जहां पर प्रत्यक स्वतनता दीवस के आउसर पर प्रप्रदान मंत्री तिरंगा भराते है यह इस्मारक का चित 500 के नोट पर देखा जा सकता है अब हम असम्य श्तित विश्व इस्तलों की बात करते हैं जिसमें नंबर 33 पर काचिरंगा नेशनल पार्क है जिसे 1985 में विश्व विराथत इस्तल में सामिल किया गया है यह एक महत्र जगह है जहां पर व्येक सिंग वाला गेंडा पाया जाता है वहीं नंबर 34 पर बात करें तो मानस पन्य जीव अबैरन ह जिसे 1985 में विश्व विराथत इस्तल में सामिल किया गया है यहां पर विवित प्रकार के पेड़ पोदे और पसु पाये जाते है वहीं अब हम महराष्ट के कुछ विश्व विराथत इस्तलों की बात करते हैं नंबर 35 पर एलिपेंट कुफाय है जिसे 1987 में विश्व विरा विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है मुंबई में ब्रिटिस काल में बनाई गई रेल्वे स्टेशन या इस माराख है जिसे विश्व विरासत इस्तल में सामिल किया गया है अब नंबर 37 पर बात करें तो पस्चिमी घाट अर्था जिसमें करनाटा केरला तमिल में पाई जाती है त्यलंगाना के एक मात्र विश्व उरासत इस्थल रामपा मंदिर जिसे वर्स्थ 2021 में हाल ही में विश्व उरासत इस्थल में सामिल किया गया है यहां मंदिर पालंपेट में स्थित है इसे हाल ही में 2021 में उन्यस्कु दौरा विश्व उरासत इस्थल में स जिसे नंबर दोपन निल्गिरी पर्वती रेल है झा उठी आर्था तमईल नाडू में है जिसे दूजार पांच में 25 में विश्ववे रसत इस्थाल में सामिल किया गया है वहीं तीसरे नमबर पर बात करें तो काल का सिमला रेलवे है जो हिमाचल पदेश में है जिसे 2008 में विश्वी विरास्त इस्तल में सामिल किया गया है